Hello everyone, welcome back to my channel. तो यहाँ पर आपने देखा कि भाई की हल्दी जो है हो रही है और यहाँ पर हम सब मिलके भाई को हल्दी लगा रहे हैं।
हमारे भी ले लो इसमें यार, हमें भी ले लो इसमें यार।
और जब हल्दी लग जाती है उसके बाद दूल्हा जो है नहा जाता है एंड उसके बाद होती है पूजा। और जब लड़के की पूजा हो जाती है तो उसके बाद लड़के का मामा या लड़की की शादी है तो लड़की के मामा उनको उठा के पूजा जहाँ पर होती है वहाँ से गोद में उठा के और मंदिर तक जो है ले जाते हैं। तो ये रिवाज होता है कि मामा ही ले जाते हैं।
क्या फौजी, क्या फौजी बनेंगे, क्या फौजी बनेंगे?
रिटायर हो गए अब तो।
और पूजा होने के बाद ये एक रस्म होती है जहाँ पर लड़के को भिक्षा मांगनी होती है सबसे। तो अभी जो है भाई को सबसे पहले भिक्षा देंगे मम्मी और पापा। तो यहाँ पर जो भी जो भी देना चाहे, जैसे चावल हो गए, जो भी उनकी थोड़ी बहुत शगुन हो गया या फ्रूट्स हो गए, वो सब देते हैं। और ये जितना भी सामान होता है जिसे लड़का भिक्षा मांगता है तो ये सब पंडित जी को जाता है।
यहाँ पे कराओ ना, यहाँ पे आप बाहर वाले गेट पे तो कराओ, अंदर दिख रहा है।
हाँ। Hello everyone, good afternoon. दोपहर के बज गए हैं ठीक ढाई। हल्दी की पूरी रस्में हो चुकी है, सब कुछ हो गया है और अब हम लोग जा रहे हैं रेडी होने के लिए क्योंकि शाम को निकलेगी बारात। तो फिलहाल हम सब जा रहे हैं रेडी होने के लिए, साथ में बच्चे भी बैठे हैं और हम लोग जाएंगे शिल्पी के घर। हम लोग अब सीधे शाम को आने वाले हैं और खाना वाना हो गया है दोपहर का, वो देखिए। और गर्मी बहुत ज़्यादा हो गई है, हमें लग नहीं रहा था कि शादी के टाइम पे इतनी ज़्यादा गर्मी हो जाएगी क्योंकि जिस हिसाब से तीन दिन से यहाँ पर मौसम था ना, इतना ठंडा हो रहा था, लेकिन जैसे ही वो की शुरुआत हुई ना शादी की, इतनी गर्मी बढ़ गई है ना जिसकी कोई हद नहीं है। बहुत ज़्यादा गर्मी हो रही है और हम लोग अभी वेट कर रहे हैं वंशिका के पापा का क्योंकि वो आएंगे, वही जो है हम लोगों को ले जाएंगे। और मास्क हमने ले लिया है, मास्क हमारे पास रखे हुए हैं, तो आप लोग ये मत सोचना कि बिना मास्क के हम लोग घूम रहे हैं सब।
और यहाँ पर हम लोग निकल चुके हैं शिल्पी के घर के लिए और अब मैं आपको सीधे तब मिलूँगी जब मैं बिल्कुल रेडी होके आ जाऊँगी।
और ये है बारात निकलने से ठीक पहले का टाइम। तो यहाँ पर अभी हम सब ने भाई को पैसों की जो माला होती है वो पहना दी है और फ़ोटो वगैरह हो रही है यहाँ पर। और बस अब बारात निकलने ही वाली है और उससे पहले भाई को जितनी भी मालाएं पहनाई गई थी ना उसने वो निकलवा दी, क्योंकि गर्मी भी बहुत ज़्यादा थी। एंड ये है बारात का टाइम। और बारात का वीडियो मैं ज़्यादा नहीं बना पाई क्योंकि अंधेरा था और इस वजह से जो है ना वीडियो की क्वालिटी बिल्कुल भी अच्छी नहीं आ रही थी। और यहाँ पर हम लोग पहुँच चुके हैं सीधे दुल्हन के घर। तो ये सब जो है ना भाई की सालियाँ हैं जो जितनी भी आपको दिख रही हैं खड़ी हैं। और यहाँ पर जो है गेट रोकने की रस्म होती है, जो कि दूल्हे की सालियाँ जो होती है यहाँ पर नेक मांगती हैं, उसके बाद ही जो है उसकी एंट्री होती है अंदर। तो यहाँ पर जो है उससे नेक मांगा जा रहा है। और यहाँ पर बहुत ज़्यादा मस्ती चल रही थी गेट के टाइम पे, जीजा सालियों की इतनी ज़्यादा मस्ती हो रही थी। तो यहाँ पर भाई जो है इस टाइम पे नेक दे चुका है दुल्हन की बहनों को, अपनी सालियों को। एंड उसके बाद यहाँ से क्या होगा कि जो दुल्हन के भाई होते हैं वो दूल्हे को उठाकर सीधा स्टेज तक जो है ले जाते हैं। और जैसे ही भाई को दुल्हन के भाइयों ने गेट से उठाया ना, इतनी देर में भाई की और सालियों ने उसके जूते जो हैं वो चुरा लिए। और वो वाला जो सीन था वो मैं कैप्चर नहीं कर पाई क्योंकि बहुत जल्दीबाजी में ये सारा काम हुआ, हम लोगों को खुद को पता नहीं चला कि उसके जूते जो है ना कब चोरी हुए। और यहाँ पर भाई पहुँच चुका है अपने स्टेज पे और जैसे ही वो स्टेज पे आया तो उसकी सालियों ने बहुत अच्छी सी परफॉर्मेंस दी, लेकिन वो मैं आपको नहीं सुना पाऊँगी क्योंकि सॉन्ग की वजह से कॉपीराइट आ जाता है।
और अभी जो है दुल्हन का वेट हो रहा है और उससे पहले जो है ना भाई की जितनी भी सालियाँ थी भाई के साथ जो है फ़ोटो सेशन करा रही थी। एंड यहाँ पर मैं और शिल्पी बैठ गए हैं भाई के साथ। तो आ, क्योंकि दुल्हन का वेट हो रहा था और अकेला अकेला भाई बैठा हुआ था, थोड़ा सा नर्वस सा फील होता है ना दूल्हे को और दुल्हन को भी होता है, लेकिन यहाँ पर वो अकेला था इसलिए हम लोग साथ में बैठ गए। और आप देख सकते हैं स्टेज पे शानू भी है, साथ में वंशिका और वेदांश भी हैं। और अब जो है इंतज़ार ख़त्म होता है और ये आ चुकी है हमारी प्यारी प्यारी सी बहू रानी दुल्हन। और यहाँ पर अभी काफ़ी देर लग गई थी क्योंकि गेट से और स्टेज तक आने आने पे ना दुल्हन को काफ़ी ज़्यादा टाइम लग जाता है, क्योंकि वहाँ से वीडियो बनती है, फ़ोटोज़ वगैरह क्लिक होती हैं, तो उस रीज़न से जो है काफ़ी ज़्यादा लेट हो जाता है। और हम लोग अभी वेट कर रहे थे इस टाइम पे कि फटाफट से स्टेज पे आ जाए और फटाफट से इन लोगों की जो है जयमाला हो जाए। एंड फाइनली जो हमारी ब्राइडल है वो पहुंच चुकी है स्टेज पे। लेकिन जब ये दोनों स्टेज पे खड़े थे तो बहुत ज़्यादा जो है ना नर्वस हो रहे थे दोनों के दोनों, और बैकग्राउंड में बहुत ज़्यादा म्यूज़िक था। और आप देख सकते हैं कि कितनी ज़्यादा नर्वस है और होता ही है इस टाइम पे। और कैसी लगी आपको हमारी ब्राइडल, हमारे घर की दुल्हन, हमारे घर की बहू, हमारी भाभी, मुझे ज़रूर कमेंट बॉक्स में बताइएगा। और फ़िलहाल के लिए इस वाले व्लॉग का एंड मैं यहीं पर करती हूँ और आगे के व्लॉग्स के साथ आपको जल्दी ही मिलूँगी। तो व्लॉग्स पसंद आएंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियोस को लाइक और शेयर करना ना भूलिएगा। मैं आपसे मिलती हूँ अपने अगले वीडियो के साथ, तब तक के लिए bye and take care.